नमस्कार साथियों जई हैं जई भारत मैं गोपाल प्रजापत आप सभी का स्वागत करता हूं मारे यूटूब चैनल नहीं हो अतले लेकेर में पर दोस्तों आज मैं आपके लिए भहुत सरल ही कोशन लेकर आया हूं जो रेलवे के अंदर सबसे महतोपूर्ण प्रस्न रहे ह जैसा कि आप स्क्रीन के अपर देखे हैं कि एक ही कोशन 14 बार पुछा गया एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ज्यारा बारा तेरा 14 बार आया हुआ कोशन है तो बहुत ही सिंपल सोटकर तारीका बताऊंगा बहुत केलकुलेशन को फस्ट करने वाली मेथड़ ब हारने वाला है जितने वाले को कितना मिला यह जितने वाले को 40 परशन तो जीतने वाले को कितना मिला सहट तो दोस्तों यह 40 परशन हुआ यह सहट परशन हुआ अब आप इन दोनों के भीज़ देखो अंतर कितने का है तो आप कहोगे कि सर इसके 20 अंतर 20 का है कितने का अंतर 100 मतों से हारता है हार और जीत का जो अंतर है 100 वोट का है तो 20% बराबर 100 तो 1% बराबर कितना आ गया दोस्तों हमारे पास 5 1% बराबर 5 आया है तो 100% बराबर कितना हो जाएगा 5 ये होगा हमारा सही जवाब ठीके दोस्तो अग्ला वाला प्रसन देखो अग्ला वाला प्रसन भी इतनी बार पूछा गया question है कौन सा वाला प्रसन है जरा इधर समर्लो यार यह रहा अग्ला वाला प्रसन आपकी screen के उपर वेन डायग्राम वाली विदी नहीं लगाना है वो सोटकट तरीके से समझाओंगा वो सोटकट तरीका क्या है जरा आप यहां पे ध्यान देना दोस्तो चल अब इदर देखो क्या कहा गया इस कोशन के अंदर थोड़ा सा आप ध्यान दीजेगा दोस्तो कि क्या कहा गया इस को तो अब इधर देखो यहाँ पास हुए 60% अब देखो बेटा यह पास है तो यह भी पास है पूरी पास की कंडिशन बनी तो यहाँ पर यह मालो एक विक्ति इधर पास हुआ एक विक्ति इधर पास हुआ बना कुछ विक्ति दोनों में पास हुए तो ध्यान रखना जो दोनो में फेल हो बिटा उसको करदो माइनस यह कहा गया 40% दोनों में पास हो तो 40% को क्या करदो भई माइनस करदो यहाँ तो देखो 65 और यह कितना हो गया 125 125 में से 40 में ने माइनस किया तो कितना आया भई हमारे पास 85% यह क्या होगे पास होगे तो इनकी नहिया तो तेर गई, अब डुबने वालों की नहिया देखो दोस्तो, 85% पास हुआ, तो फेल कितना हो गया हमारे पास, 100-85 किया दोस्तो, तो कितना आया, ये 15% की गाड़ी क्या हो गई, बीच में रुख गई, तो 15% के बराबर कितना आगया हमारे पास, 90 क्यों, य ये फेल आया भई, ये 100% कुल में से ये 500, तो 100 में से 85 गया, कितना है 15, तो 15% बराबर 90, तो 1% बराबर कितना हो गया हमारे पास, 600, ये क्या होगा दोस्तो, हमारा सही जवाब होगा, क्या होगा ये 600 क्या बनेगा हमारा, correct answer बनेगा, चलो अब next वाला question देखते, next वाला question य ये रहा, क्या कहा गया, किसी संख्या, देखो, ये है अगलावला प्रस्ण, ये कहा गया, किसी संख्या के 30% का 15% 18 है, 30% का 15% का 18 है, तो इधर देखना साथियों क्या हो जाएगा, 30% किसी संख्या X के 30% का 15% क्या है दोस्तो 18, ये 18, ये हुआ हमारे साथ, तो ये 0 से 0 कर ग 3 आया 5 से काटा कितना आया हमारे पास 20 आया 3 से काटा 3 छंग 18 तीन से काटा 3 दुना 6 तो X बराबर कितना आया 2 गुणि 20 गुणि कितना आ गया 10 तो क्या बना हमारा अंसर 400 इसमें क्या कहा गया दोस्तों समझे एक दिन एक दिन एक दिन दोस्तों कि जो अधिकतर एक्जाम में पूछे गए एक दिन चार घंटे वर तीस मिनट का कितना होगा अब आप जानते हो दोस्तों कि एक दिन में 24 घंटे होते तो यह बटे लिग दिन में 24 घंटे और यहाँ पर 4 घंटे 30 मिनट का मतलब आधा घंटा मतलब कितना होगया साड़े चार घंटे साड़े चार घंटे प्रतिसब का मतलब क्या भाई सो तो यह लिग दिया मैंने हन्द्रेट परसेंट 10 मलोह हटायाżej Studio colors जीरो से जीरो कड़ गया अब चार से देखो q2 से काटा कितना है रहे और दो से काट कितना और 3 से काट कितना है हमारा पस चार आया तिन वूच्टतर और 15 में आगे में आगे हल करूंगा तो कितना हो गया अठारा सही 3 बटे 4 परशें यह हुआ हमारा answer तो दोस्तो इसमें वो question थे जो RRB की जान रहे है RRB में ज़्यादा पुछे गए question वो मेंने करवाए हैं तो ऐसे ही रोचक question में आपके सामने लेकर आता रहूँगा दोस्तो चलो अब देखिते मिलेंगे अगली क्लास में तब तक के लिए दोस्तो जय ही जय भारत